नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. अपरा एकादशी, जिसे अचला एकादशी भी कहा जाता है, ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को कहते हैं और इस बार 26 मई गुरुवार के दिन एकादशी व्रत रखा जाएगा। युधिष्ठिर कहते हैं, भगवान, ज्येष्ठ कृष्ण एकादशी का नाम क्या है, उसका महात्म्य क्या है, कृपा करके बतलाइए। तब भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे राजन, यह एकादशी अचला तथा अपरा दोनों ही नाम से जानी जाती है और पुराणों के अनुसार ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी अपरा एकादशी है, क्योंकि यह अपार धन देने वाली है। जो मनुष्य इस व्रत को करता है वे संसार में प्रसिद्ध हो जाते हैं। इस दिन भगवान त्रिविक्रम की पूजा की जाती है और अपरा एकादशी के व्रत के प्रभाव से ब्रह्म हत्या, भूत योनि, दूसरों की निंदा आदि पापों से सब पाप दूर हो जाते हैं, पाप नष्ट हो जाते हैं। इस व्रत को करने से पर स्त्री गमन, झूठी गवाही देना, झूठ बोलना, झूठे शास्त्र पढ़ना या बनाना, झूठा ज्योतिषी बनना या झूठा वैद्य बनना आदि पाप भी नष्ट हो जाते हैं। जो क्षत्रिय युद्ध से भाग गए वे नरकगामी होते हैं, किंतु अपरा एकादशी का व्रत रखने से वे स्वर्ग को प्राप्त करते हैं। जो शिष्य गुरु से शिक्षा ग्रहण करते हैं पर उनकी निंदा करते हैं तो अवश्य ही नरक में पड़ते हैं, लेकिन अपरा एकादशी का व्रत से इस पाप से भी मुक्त हो जाते हैं। जो फल तीनों पुष्कर में कार्तिक पूर्णिमा को स्नान करने से या गंगा तट पर पितरों को पिंडदान करने से प्राप्त होती है, वही अपरा एकादशी का व्रत रखने से प्राप्त होता है। मकर में सूर्य, जो मकर के सूर्य हैं, प्रयागराज में स्नान से, शिवरात्रि का व्रत करने से, सिंह राशि के बृहस्पति में गोमती नदी के स्नान से जल से स्नान करने से, कुंभ में केदारनाथ के दर्शन या बद्रीनाथ के दर्शन, सूर्य ग्रहण में कुरुक्षेत्र के स्नान से, स्वर्ण दान करने से अथवा अर्ध प्रसूता गौदान से जो फल मिलता है वही फल अपरा एकादशी के व्रत से मिलता है। यह व्रत पाप रूपी वृक्ष को काटने के लिए कुल्हाड़ी है। जब आप तुलसी जी की पूजा करेंगे तो तुलसी जी को जल अर्पित कर करते समय आप एक लोटा जल में एक चुटकी हल्दी, अगर आपके घर में दूध है कच्चा तो दो चार बूंद दूध, ज़्यादा नहीं, दो चार बूंद दूध, एक थोड़ा सा मीठी वस्तु, मीठी वस्तु में आप मिश्री ले सकते हैं, चीनी के दाने ले सकते हैं या फिर गुड़ भी ले सकते हैं, और इसमें एक चुटकी अक्षत डालकर आप तुलसी जी में अर्पित करें। और तुलसी जी में अर्पित करते समय आप मन ही मन आप चाहें तो इसमें ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम ह्रीं बृहस्पतये नमः आप जप कर सकते हैं। ऐसा करने से आपका गुरु भी बेहतर होगा, भाग्य अच्छा हो जाएगा। वैसे तो तुलसी जी जो है ना, उनकी पूजा करने से आपका बिगड़ा हुआ बृहस्पति भी बढ़िया हो जाता है।
तो जब आप धूप दीप दिखाइएगा, जब आप पूजा पाठ कीजिएगा तो दीपक में एक लौंग जरूर डाल दीजिएगा, क्योंकि लौंग जो है ना आपकी मनोकामना को पूर्ण करता है। तो लौंग जब डालिएगा तो आप दीपक में बाती के पास ही रखिएगा ताकि लौंग भी थोड़ा सा जल जाए। इससे क्या होगा, नकारात्मक ऊर्जाएं भी जल जाएगी और घर में धीरे धीरे, अब एक दिन में असर नहीं होता, आप नियमित रूप से प्रयोग करें, आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा आने लगेगी। विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए इस दिन विशेष भी प्रयोग किए जाते हैं। अब मान लेते हैं आपकी नौकरी नहीं लग रही, आपका व्यवसाय अच्छा नहीं चल रहा, घर परिवार में बहुत टेंशन है, अपना मकान का सुख नहीं है, तब एक छोटा सा टोटका कर लीजिएगा। अब शनिवार के दिन पूर्णिमा तिथि है, इतना बड़ा पूर्णिमा है, गुरु पूर्णिमा है, भगवान के शरण में आइए। किसी भी पास के मंदिर में जाकर सिंदूर घी या सिंदूर तेल मिक्स करके कटोरी में ले जाएं, किसी पात्र में ले जाएं और ले जाकर मंदिर के दीवार पर आप स्वस्तिक बना दें, उल्टा स्वस्तिक, याद रखिए सीधा नहीं उल्टा। और जब मनोकामना पूर्ण हो जाए तब जाकर सीधा स्वस्तिक बना दीजिएगा। उल्टा स्वस्तिक जो बनाइएगा उसमें बनाते समय अपने मन की बातें भगवान से कहिएगा कि प्रभु आपको नौकरी नहीं मिल रहा है तो बोलिए भगवान हमें कोई अच्छा सा जॉब दिला दो, और फिर आप उनको प्रणाम कीजिए, घर आ जाइए। जब पूरा हो जाए मन्नत तब सीधा स्वस्तिक किसी भी मंदिर में, अब जरूरी नहीं है कि उसी मंदिर में आपको बनाना है, आप कहीं और हैं तब क्या करेंगे, तब किसी भी मंदिर के दीवार पर सीधा स्वस्तिक बना दें, क्योंकि भगवान तो सब जगह एक ही है। बहुत सिंपल प्रयोग है और भगवान को आप चाहें तो कुछ मीठी वस्तु का प्रसाद। लेकिन एक बात याद रखिएगा, जब आप श्री हरि की पूजा करेंगे तो एक सिक्का उनको जरूर अर्पित कीजिएगा। सिक्का कोई भी हो सकता है, एक का, पाँच का या दस रुपया का कोई भी सिक्का, पर उनकी पूजा में सिक्का जरूर रखें। बिना दक्षिणा का पूजा ही पूर्ण नहीं होगा। और सिक्के को संभाल के रखें, अपने धन के स्थान पर रख सकते हैं, पर्स में रख सकते हैं, धन बढ़ाएगा। और साथ ही तुलसी के पत्ते पर हल्दी से श्रृंग लिखिए। श्रृंग माँ लक्ष्मी का मंत्र है, बीज मंत्र, और इस मंत्र की शक्ति बहुत है। और लिखने के बाद तुलसी के पत्ते को आप चाहें तो अपने माथे पर या नाभि पर रख के रात में सो सकते हैं, या आप संभाल कर अपने तकिए के नीचे रख लें, अगले दिन मिट्टी में दबा दीजिएगा। आपको जीवन की तमाम परेशानियों को ये तुलसी का पत्ता दूर करेगा। वैसे तो देखिए, श्रद्धा हो, भक्ति हो तो फिर हर एक वस्तु आपको लाभ देती है। तुलसी जी के नीचे एक दिया शाम में जलाइएगा जरूर, लेकिन तुलसी जी में आज के दिन अगर एक कच्चा सूत यानी मौली धागा आप अपनी मनोकामना कहकर बांध देते हैं तो आपकी मनोकामना भी पूर्ण होती है और ये कच्चा सूत आपकी रक्षा करता है चारों दिशाओं से। वैसे तो मोक्षदा एकादशी का दिन, जो मोक्ष को देने वाली, जिसको हम वैकुंठ एकादशी भी कहते हैं, इस दिन व्रत रखने से आपके तमाम दोष पाप समाप्त हो जाते हैं और आपके पितृ लोगों को भी उनके जो पाप हैं, जो वो कष्ट भोग रहे हैं, उनसे मुक्ति मिलकर वो वैकुंठ धाम को जाते हैं।
पीपल के नीचे तो दिया जलाना ही है, लेकिन क्या आपको पता है बिल्वपत्र के पेड़ के नीचे अगर इस दिन एक मन्नत का दिया जला दें तो आपके सभी दोष भी समाप्त होते हैं, जीवन के कष्ट मिटते हैं। आप जलाएंगे, एक मिट्टी का दिया ले लें, दो मुखा दिया यानी दो बाती होगी, उसमें एक चावल का दाना रख दें और घी का दिया होगा, जाकर कहीं भी बेलपत्री के पेड़ के नीचे जला दीजिएगा। आपके जीवन की हर मुश्किलों से आपको बाहर निकलने के रास्ते मिलेंगे। ये एकादशी खास है, इसलिए तुलसी का पत्ता भगवान श्री हरि को अर्पित तो करेंगे ही, साथ ही तो इस दिन जब आप व्रत करेंगे तो स्नान वगैरह करके घर के मंदिर की सफाई करें और फिर पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव करें। अगर गंगा जल ना हो तो जल में एक चुटकी हल्दी डालकर पूरे घर में छिड़काव करें, बाकी बचा पानी किसी पौधे में डाल दें। फिर भगवान को गंगा जल से अभिषेक करें, उन्हें स्वच्छ वस्त्र अर्पित करें और फिर प्रतिमा को रोली और सिंदूर का टीका लगाएं। तुलसी के पत्ते या पुष्प भी अर्पित करें। पूजन में भगवान श्री गणेश जी की पहले पूजा करें, फिर भगवान की करेंगे और विधि विधान से पूजा करने के बाद एकादशी की व्रत की कथा पढ़ें या फिर सुने। एक घी का दिया जरूर जलाइएगा, ऐसा जलाएं कि कम से कम आधा घंटा जले। महालक्ष्मी और भगवान श्री हरि विष्णु दोनों की ही एक साथ पूजा कीजिएगा और फिर आरती कीजिएगा। तो तुलसी जी के नीचे तो आप दीपक जलाएंगे, लेकिन बिल्वपत्र के पेड़ के नीचे जो दिया जलाएंगे वो मिट्टी का दिया होगा और उसमें दो बाती होगी, घी का दिया होगा, उसमें एक दाना चावल का रख दीजिएगा दीपक में और इसको बिल्वपत्र के पेड़ के नीचे किसी पत्ते या दोने पर रख कर शाम के समय जला दीजिएगा और आपकी जो भी मनोकामना है वो कहिएगा। जब आप पीपल के वृक्ष की पूजा करेंगे तो पीपल के वृक्ष की पूजा करने समय एक लोटा जल में एक चुटकी काला तिल, एक चुटकी अक्षत, थोड़ी सी मिष्टी वस्तु और थोड़ा सा दूध डालकर पीपल के पेड़ के जड़ में अर्पित कर दें। ग्यारह बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करते हुए परिक्रमा करें, आपके जीवन की मुश्किलें कम होती जाएंगी। शाम के वक्त एक दिया जरूर जलाइएगा। दीपक में एक चुटकी काला तिल होगा, सरसों के तेल का दिया होगा और जलाकर भगवान से प्रार्थना करें जीवन की मुश्किलें कम हो जाए। वैसे जया एकादशी के दिन आप चाहें तो अपने हाथों से, चूंकि इस बार शनिवार का भी दिन है, तो आप पीपल का पौधा अपने हाथों से कम से कम पांच पौधा सार्वजनिक स्थान पर लगा दें तो हर तरह की बाधाओं से मुक्ति मिलेगी। धन इस एकादशी पर केला का विशेष प्रयोग किया जाता है। आपको चाहिए होगा दो केला, दोनों ही केला एक ही डंठल में मिला हुआ हो, यानी कि अलग-अलग केला नहीं करना है, एक ही, जैसे आप बंच में गुच्छा में बारह केला होता है ना, उसी तरह दो केला एक साथ होगा। एक केले पर आप हल्दी से या फिर कुमकुम से, रोली से आप अपना नाम लिख लें, दूसरे केले पर एक स्वस्तिक बना लें और दोनों केला आप भगवान श्री हरि को समर्पित कर दें, वहाँ पर भोग लगा दें। इसके बाद एकादशी तिथि की रात में याद रखिए, एक दिया ग्यारह बारह बजे के करीब आप एक घी का दिया जलाइए और इस दीपक में एक लौंग रख दीजिए और भगवान से अपनी कामना कहिए। जो भी आपकी मनोकामना है, आप किसी शत्रु को हराना चाहते हैं, जीवन में तरक्की करना चाहते हैं, संतान चाहिए, नौकरी व्यापार चाहिए, आप उनको कहिए। और इसके बाद आप अगले दिन यानी कि पारणा करेंगे ना आप, तो अगले दिन आप स्नान वगैरह करके जब आप पूजा कर लेंगे तो पूजा करने के बाद, पारणा करने के पहले दोनों केला वहाँ से भगवान को प्रणाम करके उठाएं और एक केला जिस पर आप ये दोनों केला आप पहले अपने ऊपर से उतार लें, ठीक है। जो केला पर आपका नाम लिखा है उसको आप खाएंगे और जो स्वस्तिक बना हुआ है उसको गाय को खिला दें। खुद से खिला पाए तो अच्छी बात, नहीं तो कोई भी खिला सकता है। आपके जीवन के हर कष्ट मिटेंगे, आपकी मनोकामना पूर्ण होगी, जीवन की मुश्किलें समाप्त होगी। तो इस एकादशी पर ये महाप्रयोग कीजिए और हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे website Grand Dharma Sanmarg dot com Google search करके आ सकते हैं। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद।